सो गाइज़ आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ बालों को थिक बनाने वाला एक ऐसा हेयर पैक जो कि बहुत ही अच्छा है। आप देख सकते हैं मेरी ये जो लाइट कलर की ड्रेस में जो फ़ोटो है, ये प्रेगनेंसी डिलीवरी से पहले की है और इसमें बालों का कंडीशन और बालों की थिकनेस देख सकते हैं। और जो हमारी ये पिंक वाली ड्रेस की है, ये आज की क्लिप है हमारी और इसमें आप बालों की कंडीशन और बालों की थिकनेस देख सकते हैं। तो बालों को मोटा घना करने के लिए आपको मेहनत करनी है। आपके बाल शुरू से अगर मोटे घने थे तो वो हो जाएँगे फिर से, और अगर बाल आपके हल्के थे शुरू से ही तो वो लंबे हो सकते हैं, मोटे तो नहीं हो सकते हैं, ठीक है। जो चीज़ें सच है, जो चीज़ें हो सकती हैं वही बताऊँगी, आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगी और ना ही आपका पैसा कि आप लोग सोचे कि चलो यार बाल मोटे हो जाएँगे तो हम इतने पैसे लगा दें, उतने पैसे लगा दें, तो ये सारी चीज़ें गलत हैं। मैं वही चीज़ प्रमोट करती हूँ जो चीज़ एक्चुअल में आपके लिए सही है और जो चीज़ें एक्चुअल में काम करती हैं, ठीक है। तो मेहनत करेंगे तो हर एक चीज़ मिलेगी, मेहनत नहीं करेंगे तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। इसलिए मेहनत करना शुरू कीजिए और बालों को मोटा, घना और लंबा बनाइए, ठीक है। आप देख सकते हैं बालों की कंडीशन कितनी ज़्यादा अच्छी है और बाल कितने ज़्यादा घने लग रहे हैं आफ्टर डिलीवरी भी और प्रेगनेंसी के टाइम पर आपके जो बाल होते हैं वो बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, उनको एक्स्ट्रा केयर की बहुत ज़्यादा नीड होती है, ठीक है। तो आज की वीडियो में जो पैक शेयर किया ना, इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा और फीडबैक भी शेयर करें।
Hi guys, welcome back to my channel natural beauty hair पर मैं हूं सीमा। आज की वीडियो में आप लोग के साथ में एक बहुत ही मैजिकल हेयर पैक शेयर कर रही हूं, जो कि समर में, विंटर में और आप रेनी सीजन में इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं। फर्स्ट एप्लीकेशन में ही आपके बालों की जो झड़ने की समस्या है उसको कम कर देगा। जब आप इसका प्रयोग करेंगे तो आपको खुद ही रिजल्ट्स मिलेंगे, ठीक है। तो आज की वीडियो में जो हेयर पैक है हमारा इंस्टेंट बनेगा और इसको आप अप्लाई कर सकते हैं इंस्टेंट अगर आपके पास में टाइम नहीं है, क्योंकि आजकल सभी लोग बिजी हैं, सबके पास में टाइम नहीं होता है, सभी लोग वर्किंग हैं, तो आप इसको एक घंटे पहले प्रिपेयर कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। फर्स्ट एप्लीकेशन में आपके बालों में हैवी बाउंसी लुक आएगा। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा हल्के हैं तो हल्के बालों का कोई मतलब नहीं है, आप कट करके अपने बालों को ऐसा कीजिए कि धीरे धीरे जब उनकी ग्रोथ प्रॉपर होना शुरू हो जाए उसके बाद आप बालों की लेंथ को इंक्रीज़ कीजिए। ये एक ऐसा हेयर पैक है जो कि बालों को घना बनाएगा। सिर्फ बालों को घना बनाने के लिए, आपके स्कैल्प को क्लीन करने के लिए इस हेयर पैक का आप प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो में मैं जो शेयर कर रही हूँ उसको स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूँ आप लोगों को, हमारे चैनल पर चल रहा है one year hair growth challenge, जहाँ पर आप चाहें तो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। दूसरी चीज़ ये कि हमने उनकी प्लेलिस्ट क्रिएट कर दी है one month, two month, three month, four month, five month, ठीक है। आप कोई भी मंथ से स्टार्ट कर सकते हैं, आप चाहें तो सेकेंड मंथ से स्टार्ट कर सकते हैं। आपको पूरा प्रॉपर इलेवन मंथ, ट्वेल्व मंथ करना है, जिससे आपके बालों की जो ग्रोथ है कम से कम पैंतीस से चालीस इंच होगी एक साल में, अगर आप प्रॉपर करते हैं तो।
दूसरी चीज़ ये कि मैं अभी कुछ टाइम के बाद से शॉर्ट वीडियो में आप लोग के साथ में डाइट शेयर करना शुरू करूँगी, जो डाइट मैं फॉलो कर रही हूँ आफ्टर डिलीवरी, आफ्टर प्रेगनेंसी, जो कि मेरे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहा और मेरे आठ से दस ही बाल निकलते हैं, जो कि प्रेगनेंसी में कुछ लोगों का कहना है कि हमारे बाल बहुत निकल रहे हैं, आफ्टर डिलीवरी भी बहुत निकल रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग के साथ में वो डाइट भी मैं शेयर करूँगी, जो कि आप लोग को हमारे ब्लॉग चैनल पर भी मिल सकता है और हमारी शॉर्ट वीडियो में। नेक्स्ट चीज़ ये कि आप चाहें तो हमारे कस्टमाइज हेयर प्रोडक्ट परचेज कर सकते हैं out of country, America, US. हमारे सारे ही प्रोडक्ट हर जगह जा रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया वगैरह भी जा रहे हैं, तो आप चाहें तो मंगा सकते हैं, जिनके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं, मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। आप एक बार फीडबैक देखें और जो मैं इंस्टाग्राम पर पोस्ट डालती हूँ, फीडबैक डालती हूँ, आप वो भी देखें। देखिए, करने से होता है, नहीं करने से कुछ नहीं होता। आप हाथ पे हाथ धरकर बैठे रहोगे तो आपको कुछ नहीं मिलना है। आप मेहनत करोगे आपको रिजल्ट्स आएगा। आप धीरे धीरे चीज़ों को करना शुरू करोगे, आपको एक महीने लगेगा, दो महीने लगेगा, तीन महीने लगेगा, कोई रिजल्ट नहीं है। बट जैसे ही आपको लगेगा कि हाँ चार महीने, पाँच महीने, छः महीने हो गए हैं, आपको रिजल्ट्स आना शुरू हो जाएंगे, तो आप खुद कहोगे कि हाँ जी करने से होता है। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि सीमा जी सही में आप कहते हो कि करने से होता है। कोई भी चीज़ होती है, चाहे वो रोटी हो, चाहे वो घर का काम हो, चाहे वो चीज़ें आपकी लेन देन की हो, कोई भी चीज़ हो, अगर आप करोगे तभी तो वो चीज़ें पॉसिबल हैं, अदरवाइज़ नहीं, ठीक है। तो करिए और अपने बालों को अच्छा मोटा घना बनाइए, क्योंकि करने से ही होगा चीज़ें, बैठने से नहीं होगा। आपने एक दिन किया, दो दिन किया, तीन दिन किया, कुछ लोग ऐसे होते हैं वीडियो देखी, बाल देखे, जोश में आकर तो बहुत सारी चीज़ें कर लेते हैं केवल दस दिन, उसके बाद सब छोड़ देते हैं और फिर क्या कहते हैं, कुछ नहीं होता, हमने सब चीज़ें कर ली हैं। मेरे चैनल पर दो हज़ार से ऊपर वीडियोस पड़ी हैं, क्या आपने सारी चीज़ें फॉलो करी हैं? नहीं करी हैं, मैं खुद कह सकती हूँ इस चीज़ को, ठीक है। तो आप कीजिए, आपको रिजल्ट्स हंड्रेड परसेंट मिलेंगे ही मिलेंगे। तो इस हेयर पैक को कैसे बनाना है वो देख लेते हैं। दूसरी चीज़ ये कि अब मेंबरशिप स्टार्ट हो रही है हमारी, तो आप चाहें तो हमारी मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हैं। वन मंथ की one five nine nine rupees है, थ्री मंथ की आप अगर लेते हैं तो आपको डिस्काउंट किया जाता है। आपको सारी इन्फॉर्मेशन ईमेल के थ्रू या इंस्टाग्राम पर दी जाएगी, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर और ईमेल के थ्रू, ठीक है। तो मेंबरशिप भी हमारी स्टार्ट हो रही है मार्च से, तो आप चाहें तो स्टार्ट कर सकते हैं, आपको जैसा अच्छा लगे, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं जो हमारा हेयर पैक है उसको कैसे प्रिपेयर करना है, उसके बाद मैं मिलती हूँ, ठीक है।
सो गाइज, इस हेयर पैक को बनाने के लिए हमें चाहिए पानी, और पानी में आपको दो से तीन चम्मच एप्पल साइडर विनेगर डालना है। वो मैं ऐड नहीं कर पाई, उसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी, सूट नहीं कर पाई मैं, ठीक है। और उसके बाद आपको छः से सात चम्मच इसमें डाल देना है फ्लैक्स सीड। फ्लैक्स सीड डालने के बाद से आपको इसको पका लेना है, और जितना आप इसको पकाएंगे उतना ही बहुत ही अच्छा और स्ट्रॉन्ग आपका ये जो फ्लैक्सीड का जेल है वो रेडी होगा, ठीक है। फ्लैक्सीड का जो जेल हम बनाते हैं, अगर हम इसमें एप्पल साइडर विनेगर डाल देते हैं तो इसकी जो क्वालिटी होती है और गुडनेस होती है वो तीन से चार गुना ज़्यादा हो जाती है। तो यहाँ पर हमारा जो फ्लैक्सीड का जेल है अच्छे से बॉयल होने होने लगा है और अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर हम अपना फ्लैक्सीड का जो जेल है वो निकाल लेंगे। जो सीड्स हैं इनका कोई भी प्रयोग नहीं है, इनका यूज़ नहीं करना है आपको, इनको आप फेंक दीजिए, ठीक है, क्योंकि ये आपके बालों में चिपकेंगे और फिर हेयर फॉल की समस्या बना बना देते हैं। उसके बाद आपको लेना है नीम का पाउडर, ठीक है। इसी फ्लैक्सीड के जेल में हमें डालना है नीम का पाउडर, लेना है दो चम्मच। नीम आपके बालों के लिए बहुत अच्छा है, स्पेशली डैंड्रफ के लिए और स्कैल्प की क्लिनजिंग के लिए। जब हमारी स्कैल्प ऑयल फ्री रहती है, डैंड्रफ फ्री रहती है, तो हमारे जो स्कैल्प होती है वो अच्छे से सांस ले रही होती है, बालों की ग्रोथ अच्छी होती है। नेक्स्ट है ऑरेंज पील पाउडर, इसका भी हमें दो चम्मच लेना है। ऑरेंज पील पाउडर में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है, जितना कि ऑरेंज में नहीं होता है। तो ये आपके स्कैल्प से डैंड्रफ को ख़त्म करेगी, ऑयली स्कैल्प को ख़त्म करेगी और जो आपकी स्कैल्प में सीबम इकट्ठा हो जाता है जिससे hair growth रुक जाती है, आपके जो पोर्स होते हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं, उनको खोलने का काम करती है। एल्फ गुडनेस के ही सारे ही प्रोडक्ट्स आपको यूज़ करने हैं। आप चाहें तो किसी और ब्रांड पे भी जा सकते हैं, बट मैं आप लोग को यही सजेस्ट करूँगी एल्फ गुडनेस के प्रोडक्ट यूज़ करें, क्योंकि इनके रिजल्ट ज़्यादा अच्छे हैं और आप लोगों ने देखा होगा काफ़ी टाइम से मैं यही यूज़ करती हूँ। नेक्स्ट है हमारा भृंगराज पाउडर। भृंगराज पाउडर भी आपको दो चम्मच डालना है और अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। ना लास्ट में हमारा एक पाउडर और पड़ेगा। भृंगराज की क्वालिटी और गुडनेस बता देती हूँ। hair growth को प्रमोट करता है, हेयर फॉल की समस्या को कम करता है, आपके बालों को बूस्ट करता है और आपकी स्कैल्प को बहुत अच्छे से नरिश करता है, जिससे बालों की ग्रोथ अच्छी हो सके। हेयर फॉल की समस्या है तो आप भृंगराज का ऑयल यूज़ कर सकते हैं इस हेयर पैक के साथ में, जो कि आपके बालों के लिए बहुत ही बेहतरीन है और रामबाण की तरह, एकदम वरदान की तरह वो काम करता है। फ्लैक्सीड के जेल में अगर आप एप्पल साइडर विनेगर मिलाते हैं ना और इस पैक को रेडी करते हैं ना, तो ये पैक आपको बहुत बेनिफिट देने वाला है। एक बार ट्राई कीजिएगा। एल्फ गुडनेस का रोज़ पेटल पाउडर डालना है हमें लास्ट में, जो कि आपके स्कैल्प को क्लीन करने का काम करता है, आपके स्कैल्प से एक्स्ट्रा ऑयल जो होता है उसको निकालता है और आपके स्कैल्प को बिल्कुल क्लीन साफ सुथरा बनाता है, जिससे कि आपके बालों की ग्रोथ अच्छी हो सके। उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है पानी। आप चाहें तो यहाँ पर जिंजर वाटर प्रिपेयर कर सकते हैं। एक कप पानी लें, उसमें आप एक से दो चम्मच जिंजर डाल दें, उसको बॉईल करके आप वो पानी इसमें ऐड कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं चावल का पानी, फर्मेंटेड राइस वाटर मीन्स, और यहाँ पर आप चाहें तो मेथी का पानी भी ऐड कर सकते हैं। जो चीज़ आपके पास में अवेलेबल हो, जितना अच्छा आप इस हेयर पैक को बना सकें।
ठीक है, मैं इतना नहीं कर सकती हूँ और ये जो हेयर पैक है मैं एप्लीकेशन करूँगी इसका और आप लोग के साथ में शेयर करूँगी ब्लॉग चैनल पर। ठीक है, ये वीडियो मेरी आज की ही है और आज आपकी दो तारीख है। ठीक है, तो आपको ये यूज़ करना है, एक दिन पहले भी बना सकते हैं और इंस्टेंट भी बनाकर इसको प्रयोग में ले सकते हैं।
सो गाइज देखा आपने हमारा जो हेयर पैक है बनकर के रेडी हो चुका है। इस हेयर पैक को आपको एक घंटे के लिए अपने बालों में लगाना है या आधे घंटे के लिए लगाना है। हफ्ते में तीन बार इसका प्रयोग कर रहे हैं आप तो आधे घंटे के लिए लगाइए, और अगर आप इसका प्रयोग अपने बालों में दो बार कर रहे हैं तो एक घंटे के लिए लगाइए। इसको आप साफ सुथरे बालों में भी लगा सकते हैं और इसको आप अपने ऑयल लगे हुए बालों पर भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसको एक घंटे लगाने के बाद शैम्पू करना है और शैम्पू करने के बाद से आप अपने बालों में रिंस वाटर, टोनर, अपना ऑयलिंग जरूर करें, ठीक है, एक एक घंटे के गैप पर। उसके बाद आप अपनी ब्रेड बना लें। तेल लगाने के दो घंटे बाद ही कॉम्ब करनी चाहिए, जिससे बाल कम टूटते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही था, मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, love you, take care, अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिएगा। बाय।